हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Tiwari Academy में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जान लेंगे क्लास सिक्स के साइंस का फर्स्ट चैप्टर भोजन यह कहाँ से आता है के बारे में, और साथ ही जान लेंगे इस चैप्टर से जुड़े क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में। तो चलिए आज का ये वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी देख पा रहे हो, इस चैप्टर्स का हेडिंग है भोजन यह कहाँ से आता है। तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर इस चैप्टर्स में हमें कौन सी बातें बताई गई हैं। तो फ्रेंड्स इस चैप्टर्स में आपको भोजन से संबंधित बातों को ही बताया गया है कि भोजन यह कहाँ से आता है, इन्हें हम कहाँ से प्राप्त करते हैं, क्या भोजन हमें पेड़ पौधों से मिलते हैं, क्या भोजन हमें विभिन्न प्रकार के जंतुओं से मिलते हैं, और वही कौन से भाग हैं विभिन्न प्रकार के जो पादप, जो पौधे जिनके भाग को हम खाते हैं, ठीक है ना। यह बात भी आपको जान लेनी है। और साथ में यह बा-, यह बात भी आपको बताया गया है कि कौन से प्राणी जिन्हें हम कहते हैं शाकाहारी, कौन से वो प्राणी हैं जिन्हें हम कह रहे हैं मांसाहारी, वे कौन से जंतु हैं जिन्हें हम कह रहे हैं सर्वाहारी। यानी अगर देखा जाए भोजन से संबंधित बातों को और साथ में विभिन्न प्रकार के जंतुओं के बारे में भी आपको इस अध्याय में कहा गया है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर ये जो वर्ड भोजन का आखिर क्या मतलब होता है, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं। भोजन, भोजन एक पौष्टिक आहार है जिसे जीवधारी अपने जीवन और विकास को बनाए रखने के लिए ग्रहण या अवशोषित करते हैं, उसे हम भोजन कहते हैं। ध्यान से समझना है फ्रेंड्स, यानी भोजन एक आहार होता है जिसे कोई भी जीवधारी क्या करते हैं, ग्रहण करते हैं या फिर अवशोषित करते हैं। क्यों करते हैं ऐसा? क्योंकि उन्हें जीवन को बनाए रखना है, उन्हें मरना नहीं है, ठीक है ना, उन्हें जीना है, जीवन को बनाए रखना है, इसीलिए उस आहार को वो ग्रहण कर रहे हैं। इसके साथ ही उन्हें विकास को निरंतर बनाए रखना है, ठीक है ना, यानी उन्हें धीरे-धीरे बड़ा होना है, ठीक है ना, विकास होना है, इसीलिए वो उस आहार को ग्रहण करते हैं, इसीलिए हम उन्हें कह रहे हैं भोजन। याद रखना है, यानी भोजन ओवरऑल कहा जाए किसी भी जीवधारी को जीवन देते हैं, किसी भी जीवधारी को विकास को उन्हें बनाए रखने में ये सहायता करते हैं भोजन, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग जान लेते हैं एक और शब्द के बारे में। वो शब्द है, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, संगठक। संगठक शब्द का आखिर क्या मतलब होता है उन्हें हमें समझना है। तो फ्रेंड्स किसी भी भोज्य पदार्थ को बनाने में, किसी भी भोज्य पदार्थ को तैयार करने में हमें जिस सामग्री या जिस पदार्थ की आवश्यकता होती है उसे हम कहते हैं संगठक। याद रखना है आपको फ्रेंड्स। उदाहरण के रूप में अगर कहा जाए तो अगर हम किसी सब्जी को तैयार करते हैं, सब्जी को तैयार करने में हमें जिस तरह के विभिन्न भोज्य पदार्थ या विभिन्न प्रकार के सामग्री की आवश्यकता हो रही है उस विशिष्ट सब्जी को बनाने के लिए, हो सकता है वो नमक है, हो सकता है उसमें व्यवहार हो रहे हैं सरसों का तेल, ठीक है ना, साथ में हल्दी का इस्तेमाल हो रहा है। तो ये सभी जितने भी सामग्री मैंने आपको बताए वो उस सब्जी का संगठक हुआ। ये बात आपको समझ लेनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स एक और बात हमें अच्छे से समझ लेनी है, जो भी भोज्य पदार्थ हम ग्रहण करते हैं या जो भी भोज्य पदार्थ हम खाते हैं, ठीक है ना, वे हमें कहाँ से मिलते हैं इसे आपको समझना है। तो वे जो है हमें मिलते हैं पादप से, that means वो पेड़ पौधे से मिलते हैं, या फिर वो मिलते हैं किसी जंतु से। यह बात भी आपको समझ लेनी है। जैसे चावल, जैसे गेहूं, साग, सब्जी, दाल, ये सभी हमें किसी भी पादप या फिर पेड़ पौधे से हमें मिलते हैं या फिर हम उन्हें प्राप्त करते हैं। ध्यान से समझना है। और जो भी हम एज अ आप कहो ऐसा कि हम मछली खा रहे हैं या फिर अंडे खा रहे हैं या फिर मांस खा रहे हैं, तो वो हमें किसी भी प्राणी या फिर जंतु से मिलते हैं। यानी कहा जाए तो जो भी भोज्य पदार्थ हम खाते हैं उनके स्रोत हैं दो तरह के, ठीक है ना, पादप वाले एक स्रोत हैं और एक स्रोत है जंतु वाले स्रोत। यानी कुछ जो भोज्य पदार्थ हैं हमें जंतुओं से मिलते हैं और कुछ भोज्य पदार्थ हमें पेड़ पौधों से मिलते हैं। यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग जान लेते हैं एक और शब्द के बारे में। जैसा आप सभी देख पा रहे हो, खाने योग्य पदार्थ, ये आखिर क्या होते हैं खाने योग्य? तो फ्रेंड्स आपको पहले जान लेना है कि खाने योग्य ऐसे पदार्थ जिन्हें हम खा सकते हैं, ठीक है ना।
उन्हें हम लोग खाने योग्य पदार्थ कह रहे हैं। ऐसे पदार्थ जिन्हें हम खा सकते हैं, जिसे खाने से हमारे शरीर में किसी भी तरह के नुकसान या फिर हानियां नहीं होती है, ऐसे भोज्य पदार्थ को या फिर ऐसे पदार्थ को हम कहते हैं खाने योग्य पदार्थ। इससे पहले आपको समझ लेनी है। तो फ्रेंड्स, साथ में आपको कुछ और बातों को भी जान लेनी है, जैसे विभिन्न प्रकार के जो पौधे हैं ना, उनके विभिन्न भागों को हम खाते हैं, ठीक है ना, वो खाने योग्य होते हैं, इसीलिए हम उन्हें खाते हैं, ठीक है ना। जैसे हम खा रहे हैं किसी भी एक निर्दिष्ट पौधे के अगर हम जड़ को खा रहे हैं, ठीक है ना, जड़ को अगर खाना है तो जैसा मूली है, गाजर है, ये जड़ है, ठीक है ना। अगर हम खा रहे हैं सेब और आम तो वह है फल, यह बात भी आपको याद रखनी है। खा रहे हैं हम आलू तो वो है तना, ठीक है ना। फूल गोभी, बंधा गोभी अगर खा रहे हैं तो वो होते हैं फूल, यह बात भी आपको जान लेनी है। तो इसी प्रकार से विभिन्न प्रकार के जो पौधे हैं ना, उनके विभिन्न अंगों को भी हम खाते हैं, क्योंकि वो खाने योग्य होते हैं, इसलिए हम उन्हें खाते हैं। यानी जिनके खाने से हमारे शरीर में किसी भी तरह का नुकसान नहीं होता है, बल्कि हमें उनसे पौष्टिक आहार मिलता है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स, चलिए अब हम लोग जान लेते हैं एक और शब्द के बारे में। वह शब्द है अंकुरित, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इस अंकुरित शब्द का आखिर क्या मतलब है उसे हमें समझना है। किसी एक निश्चित अवधि और समय के बाद जब कोई बीज विकसित होना प्रारंभ कर देती है तो उस अवस्था को हम कहते हैं अंकुरण। यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। अंकुरण में होता क्या है, एक, एक पार्टिकुलर टाइम होता है, एक पर्याप्त समय होता है, एक विशिष्ट समय होता है किसी भी बीज के लिए, ठीक है ना। उसके बाद से वह धीरे-धीरे बड़ा होने लगता है। उसमें से आप देखोगे जो सफेद सी एक संरचना उस बीज से बाहर निकलती है, जैसा आप सभी इस पिक्चर्स में भी देख पा रहे हैं। बीज को कुछ दिनों के बाद, ठीक है ना, उसे जब पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मिलती है, जब उसे पर्याप्त मात्रा में जल मिलता है, तो क्या होता है, बीज का विकास होने लगता है, बीज विकसित होने लगती है और उस अवस्था को ही हम कहते हैं अंकुरण, जब उसमें से सफेद सी संरचना बाहर निकल आती है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी देख पा रहे हो, हमारा जो अगला शब्द है वह है शाकाहारी जंतु। तो फ्रेंड्स, शाकाहारी जंतु कहने से आप क्या समझते हो?
ऐसे जंतु जो केवल पादप या पेड़ पौधों को ही खाते हैं, उन्हें ही अपने भोज्य पदार्थ के रूप में ग्रहण करते हैं, ऐसे जंतु को हम कहते हैं शाकाहारी जंतु। जैसे गाय, भैंस, बकरी, ये हैं शाकाहारी जंतु। ठीक है ना फ्रेंड्स। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे मांसाहारी जंतु के बारे में। जैसा आप सभी देख पा रहे हो, मांसाहारी जंतु आखिर किसे कहते हैं? ऐसे जंतु, ऐसे प्राणी जो अन्य प्राणियों को खाते हैं, अन्य प्राणियों को खाद्य पदार्थ के रूप में ग्रहण करते हैं, ऐसे जंतुओं को हम कहते हैं मांसाहारी जंतु। ठीक है ना। मांसाहारी जंतु ये वे जंतु हैं जो दूसरे प्राणियों को मारकर उनका मांस खाते हैं। ठीक है ना, उन्हें हम मांसाहारी जंतु कह रहे हैं। जैसे शेर हैं, जैसे चीता है, बाघ है, ये मांसाहारी जंतु के उदाहरण हैं। यह बात भी आपको जान लेनी है। यानी शाकाहारी जंतु केवल पादप या साग सब्जी को ही खा रहे हैं, भोज्य पदार्थ के रूप में ग्रहण कर रहे हैं, और वहीं दूसरी ओर मांसाहारी सिर्फ मांस को भोज्य पदार्थ के रूप में ग्रहण कर रहे हैं, जिन्हें हम कह रहे हैं मांसाहारी। ठीक है ना, दोनों में काफी अंतर है। ठीक है ना। अब हम लोग जान लेंगे एक और शब्द के बारे में, वह है सर्वाहारी जंतु। तो फ्रेंड्स, ये सर्वाहारी जंतु क्या होते हैं? ऐसे जंतु जो पादप को तो खाते ही हैं और साथ में मांस भी खाते हैं, यानी दूसरे जानवर को भी मारकर खाते हैं, दूसरे जानवर का मांस भी खाते हैं। ऐसे जंतुओं को हम सर्वाहारी जंतु कहते हैं। यानी ऐसे जंतु जो पेड़ पौधे या पादप को तो खाते हैं और साथ में खाते हैं दूसरे प्राणियों का मांस भी, उन्हें हम कह रहे हैं सर्वाहारी जंतु। ठीक है ना। तो फ्रेंड्स, साथ में हमें यह बात भी जान लेनी है कि आखिर सर्वाहारी जंतु के उदाहरण आखिर कौन-कौन से प्राणी हैं। जैसे कुत्ते हैं, बिल्लियां हैं, ठीक है ना, कौवे, ये सभी सर्वाहारी जंतु के उदाहरण हैं। ये बात भी आपको जान लेनी है। मनुष्य भी सर्वाहारी प्राणी है। ठीक है ना फ्रेंड्स, ये बात भी आपको जान लेनी है। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में और जान लेते हैं इस चैप्टर से जुड़े क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं आखिर प्रश्न नंबर वन में हमसे क्या पूछे गए हैं। जैसा आप सभी देख पा रहे हो, क्या सभी जीवों को एक ही किस्म के भोजन की आवश्यकता होती है? यानी आपसे पूछा जा रहा है जितने भी तरह के जीवधारी होते हैं क्या उन सभी को एक ही जैसे भोजन की आवश्यकता होती है? क्या उन सभी को एक ही तरह के भोजन लेनी चाहिए? तो फ्रेंड्स इसका उत्तर आप लिखोगे नहीं, ठीक है ना। तो ऐसा आप सभी देख पा रहे हो उत्तर में भी विभिन्न जानवर अपने शरीर की संरचना तथा आंतरिक अंगों के अनुसार विभिन्न प्रकार के भोजन खाते हैं। जैसा आप सभी जानते हो विभिन्न तरह के जो जानवर होते हैं, ठीक है ना, उन सभी का जो शरीर की जो बनावट होती है ना वो अलग-अलग होती है और अलग-अलग होने के कारण क्या होता है, वो डिफरेंट तरह के अलग तरह के भोजन लेते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट हम लोग देख लेंगे जीवों द्वारा खाए जाने वाले भोजन के आधार पर उनको तीन मुख्यतः श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। ठीक है, ध्यान से आपको समझना है, जो जीवधारी जिस तरह के भोजन को ग्रहण करते हैं उस हिसाब से जितने भी सारे जो प्राणी है ना उन्हें तीन श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। तो चलिए जान लेते हैं वो श्रेणी क्या है, और आपने इस चैप्टर्स में भी पढ़े हैं, इस अध्याय में भी आपने पढ़ा है जो तीन जो मुख्यतः श्रेणी के जो प्राणी और जीवधारी होते हैं वो क्या होते हैं। जैसा आप सभी देख पा रहे हो, शाकाहारी है ना, शाकाहारी वो कौन से प्राणी होते हैं जो जंतु केवल पादप खाते हैं, उन्हें हम कहते हैं शाकाहारी। जैसा आप सभी देख पा रहे हो, शाकाहारी वे प्राणी होते हैं जो पेड़ पौधों को, जो पादप को खाते हैं, उन्हें हम शाकाहारी कह रहे हैं, याद रखना है, ठीक है ना। जैसे हिरन, तोता, गाय आदि, ये शाकाहारी प्राणी होते हैं या शाकाहारी जीवधारी होते हैं, ठीक है ना। अब है मांसाहारी प्राणी क्या है, तो जो जंतु केवल जंतुओं को खाते हैं उन्हें मांसाहारी कहते हैं। यानी मांसाहारी जंतु हम किसे कहते हैं, ऐसे जंतु जो केवल जंतुओं को ही खाते हैं, यानी उनको ही खाकर अपना जीवन यापन करते हैं, ठीक है ना। ऐसे प्राणी लेकिन पादप को, पेड़ पौधों को नहीं खाते हैं, याद रखना है आपको। मांसाहारी जंतु सिर्फ मांस को खाते हैं, ठीक है ना, केवल अन्य जंतुओं को मारकर खाते हैं, ये बात भी आपको याद रखनी है। उन्हें हम मांसाहारी जंतु कहते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में हम कहेंगे शेर, चीता, चील, ये सभी जो है वो मांसाहारी जंतु हैं, ठीक है ना। आगे हम देख लेंगे सर्वाहारी जंतु हम किसे कह रहे हैं या फिर सिर्फ सर्वाहारी हम किसे कहते हैं। जैसा आप सभी देख पा रहे हो, जो जंतु पादप तथा दूसरे प्राणी दोनों को ही खाते हैं, यानी याद रखना है आपको सर्वाहारी क्या है, जो पादप को भी खाते हैं और जो दूसरे प्राणी को भी खाते हैं, उन्हें हम कह रहे हैं सर्वाहारी, यानी जो सब खाते हैं, ठीक है ना, उन्हें हम कह रहे हैं सर्वाहारी, जैसा आप सभी देख पा रहे हो। तो इसके उदाहरण क्या है? है कुत्ता, है कौवा, है बिल्ली, ये सर्वाहारी जंतु के उदाहरण हैं, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं आखिर प्रश्न नंबर टू में हमसे क्या पूछे गए हैं। जैसा आप सभी देख पा रहे हो, पांच पौधों के नाम लिखिए तथा बताइए इनके कौन से भाग का उपयोग खाद्य पदार्थ के रूप में होता है, ठीक है ना। आपको पांच पौधों के, पांच प्लांट्स के नाम लिखने हैं, उनके बताने हैं और साथ में उनके पार्ट्स के नेम यानी उनके भाग का नेम बताने हैं, उनका यूजेस बताने हैं, ठीक है ना। जिसका यूज, जिसका व्यवहार, जिसका उपयोग हम खाद्य पदार्थ के रूप में करते हैं, ठीक है ना। जैसा आप सभी देख पा रहे हो, सेब, तो वो क्या है? सेब है फल, ठीक है ना। याद रखना आपको, सेब जो है वो फल है। आम क्या है? तो आम भी एक फल है, ठीक है ना। ये किसी भी पौधे का जो विभिन्न भाग, आपको यह भी नोटिस करना है, ठीक है ना। यानी किसी भी अगर पौधे का अगर हम फल खाते हैं तो सेब को खा रहे हैं, that means वह that particular plants का, एक निर्दिष्ट पौधों का हम फल खा रहे हैं। अगर हम सेब खा रहे हैं तो, अगर हम आम खा रहे हैं तो किसी पार्टिकुलर पौधे का, किसी विशिष्ट पौधे का हम फल खा रहे हैं, ठीक है ना। यदि हम खा रहे हैं आलू, तो आपको याद रखने हैं किसी पौधे का हम तना खा रहे हैं, जैसे आप सभी देख पा रहे हो। यदि हम किस, यदि हम खा रहे हैं गाजर तो वह है जड़, ठीक है ना। अगर खा रहे हैं पालक तो वह है पत्तियां। अगर खा रहे हैं गेहूं, ठीक है ना, तो वह है बीज। और फूल गोभी जो है वह है फूल, जैसा इसके नाम से ही पता चल रहा है, फूल गोभी, ठीक है ना, जो किसी एक निर्दिष्ट पौधे का फूल होता है। ये बात भी आपको याद रखनी है फ्रेंड्स। नेक्स्ट हम लोग देख लेंगे प्रश्न नंबर थ्री में हमसे क्या पूछे गए हैं। कॉलम वन में दिए गए खाद्य पदार्थ का मिलान कॉलम टू से कीजिए, यानी कॉलम वन में आपको कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं, ठीक है ना, और कॉलम टू में भी दिए गए हैं, यानी कॉलम वन में कुछ शब्द दिए गए हैं, कॉलम टू में कुछ शब्द दिए गए हैं, और ये खाद्य पदार्थ हैं। आपको क्या करना है, इन दोनों का मिलान करना है, ठीक है ना, मैचिंग करनी है। जैसा आप सभी देख पा रहे हो कॉलम वन में दिया गया है दूध, दही, पनीर, घी, ठीक है ना।
नेक्स्ट है पालक, फूलगोभी, गाजर। नेक्स्ट है शेर एवं बाघ। नेक्स्ट है शाकाहारी। ये चार हैं। और कॉलम टू में दिए गए हैं दूसरे जंतुओं को खाते हैं, पादप एवं पादप उत्पाद खाते हैं, सब्जियां हैं, सभी जंतु उत्पाद हैं। यानी ये दो अलग-अलग कॉलम्स में कुछ शब्द दिए गए हैं, आपको मैचिंग करनी है, आपको मिलान करना है, याद रखना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं इस प्रश्न का उत्तर हमें कैसे देना है। जैसा आप सभी देख पा रहे हो, कॉलम वन एक तरफ लिखना है आपको और एक तरफ लिखना है कॉलम टू, ठीक है ना। दूध, दही, पनीर, घी, ये सभी क्या है? ये सभी जंतु उत्पाद हैं। याद रखना है आपको, दूध, दही, पनीर, घी सभी जंतु उत्पाद हैं, ठीक है ना। और नेक्स्ट वन है पालक, फूलगोभी, गाजर, ये सब्जियां हैं, ये आपको याद रखनी है। इस कॉलम से आपको ढूंढ के निकालना है, जो पालक है, जो फूल गोभी है, जो गाजर है, वो सब्जियां हैं, ठीक है ना। शेर एवं बाघ दूसरे जंतुओं को खाते हैं, ठीक है ना, ये हो गया इसका मिलान। और शाकाहारी पादप एवं पादप उत्पाद खाते हैं, ये इसके साथ का मिलान हो गया, ठीक है ना। ये बात आपको अच्छे से जान लेनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। शाकाहारी जो होते हैं वो पादप एवं पादप उत्पाद को खाते हैं, शेर और बाघ ये दूसरे जंतुओं को खाते हैं, पालक, फूलगोभी, गाजर ये सब्जियां हैं, दूध, दही, पनीर, घी ये सभी जंतु से हमें मिलते हैं, इसलिए हम कह रहे हैं ये सभी जंतु उत्पाद हैं, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं नेक्स्ट वन में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर फोर, दिए गए शब्दों से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, ठीक है ना। जो शब्द दिए गए हैं, ठीक है ना, तो उन शब्द से कुछ ब्लैंक्स दिए गए हैं, कुछ रिक्त स्थान दिए गए हैं, कुछ जो वाक्य हैं, ठीक है ना। तो जो शब्द दिए गए हैं आपको, उन सब, उन शब्दों को ही चुनकर आपको उसे रिक्त स्थान को आपको पूर्ति करनी है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं वो शब्द है शाकाहारी, पादप, दूध, गन्ना, मांसाहारी। ये आपको चार शब्द दिए गए हैं, ठीक है ना, पांच शब्द दिए गए हैं और यहां पर पांच जो है वो वाक्य भी दिए गए हैं। तो नंबर क में दिए गए हैं बाघ एक डैश है क्योंकि यह केवल मांस खाता है, ठीक है ना। अब देख पा रहे हैं तो बाघ क्या है, एक मांसाहारी है क्योंकि यह केवल मांस खाता है, आपको याद रखनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। हिरन केवल पादप उत्पाद खाता है और इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, शाकाहारी कहते हैं, ठीक है ना।
बाघ क्या करता है? यह केवल मांस खाता है, इसीलिए यह मांसाहारी कहलाता है। हिरन केवल क्या करते हैं? केवल पादप उत्पाद को ही खाते हैं, इसीलिए हम इन्हें शाकाहारी कहते हैं। तोता है ना, आप देख पा रहे हो, तोता केवल डैश उत्पाद खाता है। तो तोता केवल डैश उत्पाद खाता है, तो कौन सा उत्पाद खाता है? या मांस खाता है या फिर पादप खाता है? तो या पादप खाता है, आपको याद रखनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। आप देख पा रहे हो पादप आपको लिखना है। तोता केवल यहां पर लिखना है आपको पादप, पादप उत्पाद ही यह खाता है, यह मांस नहीं खाता है फ्रेंड्स, ठीक है ना। अगले में देख लेंगे प्रश्न नंबर घ में, जो डैश हम पीते हैं, ठीक है ना, प्रायः गाय, भैंस या बकरी से प्राप्त होता है, इसीलिए यह जंतु उत्पाद है। यानी आपको लिखना है, सबसे पहले फ्रेंड्स आपको जानना है यह जंतु उत्पाद क्या है। जो भी, जो भी भोजन हम लेते हैं, खाते हैं ना, जो हमें जंतुओं से मिलते हैं, वो जंतु उत्पाद कहलाते हैं। तो जंतु से हमें क्या मिलते हैं, याद रखना है आपको, दूध हमें जंतुओं से ही मिलते हैं। गाय है, भैंस है, बकरी है, इनसे हमें क्या मिलता है? दूध। और दूध से तैयार होते हैं घी, पनीर, विभिन्न तरह के मिठाइयाँ, ठीक है ना। तो अगर हम कहें कि जो भी हम घी खा रहे हैं, दही खा रहे हैं, पनीर खा रहे हैं, इसीलिए ये जंतु उत्पाद हैं, क्योंकि ये सभी बन रहे हैं दूध से, और दूध जो है हमें मिल रहे हैं सभी प्राणियों से, ठीक है ना। जो जंतु उत्पाद हम कह रहे हैं, हमें डिफरेंट तरह के, हमें अलग-अलग तरीके के जो प्राणी हैं उनसे हमें मिल रहे हैं। तो ये प्राणी कौन है? जैसा मैंने कहा, गाय है, भैंस है, बकरियां हैं, ऊंट है, इन सभी से दूध मिल रहे हैं, ठीक है ना। तो जो दूध हम पीते हैं प्रायः गाय, भैंस या बकरी से प्राप्त होता है, इसीलिए यह जंतु उत्पाद है, जैसा आप सभी देख पा रहे हो उत्तर में भी, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग देख लेंगे, हमें चीनी डैश से मिलती है, ठीक है ना। हमें चीनी जो है वो कैसे मिलती है? तो फ्रेंड्स हमें चीनी मिलती है गन्ना से, शुगर केन, ठीक है ना। शुगर केन से हमें मिलती है चीनी, ठीक है ना। याद रखना है आपको, गन्ना, गन्ना से हमें चीनी मिलती है, और जिसका उपयोग हम विभिन्न प्रकार के भोजन में करते हैं। तो फ्रेंड्स यह था आज का वीडियो, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट के वीडियोस में।